अपने चैनल the exam times में आपसे का स्वागत है। दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी अपडेट यहाँ पर आ गई है। दोस्तों, ये आपका RRB NTPC और ग्रुप डी के रिगार्डिंग ये अपडेट रहने वाली है, जो कि आप लोगों के लिए बहुत बड़ी यहाँ पर अपडेट आ गई है। ये आपका जो स्टूडेंट की जो मांग थी उसको यहाँ पर पूरा कर दिया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये रेलवे का ऑफिशियल नोटिस आया है। दो दिन पहले रेलवे का नोटिस आया था जिसमें रेल मंत्री के साथ बैठक हुई थी, उसी में आपको फैसला लिया गया था कि जो भी स्टूडेंट का सारा मुद्दा था उसको वहाँ पर सॉल्व किया गया था और उसमें बोला गया था कि कुछ दिन के अंदर में ही, दो चार दिन के अंदर में आप लोगों के लिए बहुत बड़ी अपडेट स्टूडेंट के हित में आ सकती है। तो उसको लेकर यहाँ पर आप लोगों के लिए अपडेट आ गया है। तो यहाँ पर हम देखते हैं इसके नोटिस में आप लोगों के लिए क्या कुछ खास रहने वाला है। तो यहाँ पर देखिए, ये आपका ऑफिशियल नोटिस है। यहाँ पर बोला गया है ministry of railway in term of order number, ये आपका है डेट छब्बीस एक दो हज़ार बाईस हैज़ कंस्टिट्यूटेड ए कमिटी, जो कि हाई पावर कमेटी को बना था, the examine the concern of candidate of C N एक स्लैश दो हज़ार उन्नीस, यानी कि एन टी पी सी का नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी, यानी कि एन टी पी सी और C N R R C zero one slash दो हज़ार उन्नीस लेवल वन, ये आपका ग्रुप डी के लिए रहने वाला था। इसके रिगार्डिंग बोला गया कि it has now been decided as follow. क्या इसमें डिसाइड लिया गया है, तो हम देख लेते हैं कि क्या स्टूडेंट के पक्ष में आया है। देख सकते हैं कि फर्स्ट पॉइंट आप लोग के लिए ये जो आपका मांग था कि 20 टाइम्स लेना है, वो यहाँ पर आपके लिए आ गया है कि 20 times unique candidate will be short listed with pay level wise second stage के लिए, जो एनटीपीसी का सेकेंड स्टेज के लिए यहाँ पर आ गया है कि आपका जो एग्जाम है उसमें आपको 20 टाइम्स लिया जाएगा computer second computer based test के लिए, यहाँ पर सी बी टी टू के लिए। सेकेंड पॉइंट में आपको बोला गया है कि the candidate are already announced qualified, यानी कि जो फर्स्ट एग्जाम जो रिजल्ट आया था फर्स्ट टाइम उसमें जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट हो चुके हैं उनका अब वो ऑलरेडी सेलेक्ट रहेंगे, उनको मतलब फिर से रिजल्ट में नहीं दिखाया जाएगा। जो रिमेन कैंडिडेट रह गए हैं जो ट्वेंटी टाइम्स के अंदर में आएंगे उनको आप दिखाया जाएगा, जो रिफ्रेश वाला आएगा उसमें सिर्फ उन्हीं का दिखाया जाएगा जो कि पिछले बार सेलेक्ट नहीं हुए थे क्योंकि ट्वेंटी टाइम्स नहीं लिया गया था उसके कारण। तो आप ट्वेंटी टाइम्स करने के बाद जो एक्स्ट्रा कैंडिडेट इसमें आएंगे सिर्फ उन्हीं का इसमें आपका रिजल्ट शो किया जाएगा। तो जो पहले से सेलेक्ट हो गए हैं वो निश्चिंत रहें, उनका वो क्वालिफाइड रहेंगे। यहाँ पर आप लोगों के लिए नेक्स्ट पॉइंट क्या बोला गया है, नेक्स्ट पॉइंट है the list of additional candidate getting shortlisted will be notify at each pay level. तो यहाँ पर आप लोगों के लिए बोल दिया गया है कि जो भी कैंडिडेट एडिशनल के लिए शॉर्ट लिस्ट होते हैं उनको यहाँ पर नोटिफाई कर दिया जाएगा, मतलब उनको बता दिया जाएगा उनके लेवल के लिए कि किस किस लेवल के लिए वे सिलेक्ट हो गए हैं। यहाँ पर आप, यहाँ पर दोस्तों आप लोगों के लिए नेक्स्ट पॉइंट में बोला गया है कि आरआरबी वाइज, यानी कि आरआरबी जो भी आरआरबी उसके अकॉर्डिंग आपका second stage CBT for each pay level with all candidate of one RRB accommodated in a single shift of shift which should eliminate normalisation when wherever single shift is not possible. यहाँ पर आप देख सकते हैं not possible of a capacity constraint और otherwise percentile based of normalisation will be done. यहाँ पर बोला गया है कि स्टूडेंट को जो भी आरआरबी वाइज लेने का यहाँ पर कोशिश करेगा जो सेकंड स्टेज एग्जाम होगा उसमें, लेकिन यहाँ पर बहुत सारा जो है कैंडिडेट होने की वजह से इसमें नॉर्मलाइजेशन करना ही पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर कोशिश किया जाएगा कि आरआरबी वाइज ले जाए ताकि ये नॉर्मलाइजेशन का है उसमें प्रॉब्लम स्टूडेंट लोग के लिए वो ना हो। लेकिन अब यहाँ पर अगर जो ज़्यादा शिफ्ट में करना पड़ेगा, स्टूडेंट इतना सारे हैं कि उनको करना पड़ेगा, तो यहाँ पर जो नॉर्मलाइजेशन है वो आपको परसेंटाइल बेसिस पे किया जाएगा, जो कि आगे देखना होगा कि वो क्या फॉर्मूला देते हैं, किस तरह से किया जाता है, तो वो देखने के लिए आगे हम लोग को नोटिस मिलेगा किस तरह का वो फॉर्मूला या क्या कुछ उसमें रहने वाला है। यहाँ पर आपका नेक्स्ट पॉइंट में बोला गया है C E N R R C slash zero one slash दो हज़ार उन्नीस यानी कि ग्रुप डी के लिए will be in single stage exam, there will be no second stage exam. ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि आप लोगों के लिए ये जो मांग थी स्टूडेंट जो ग्रुप डी के थे, यहाँ पर बोला गया था बाद में कि ये दो स्टेज में एग्जाम लिया जाएगा। पहले लेवल वन ही सिर्फ होता था, स्टेज वन होता था, लेकिन बाद में बोल दिया गया कि दो स्टेज होगा, तो ये स्टूडेंट लोग के लिए हित में नहीं था, तो स्टूडेंट लोगों ने इसके लिए भी बहुत मांग उठाई थी। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए जो बोल दिया गया स्पष्ट रूप से कि आप कोई भी second stage exam group D के लिए नहीं होगा, तो आप लोगों के लिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। नेक्स्ट पॉइंट में R R C Y C B T will be held in held for level one, also maximum available capacity is recommended to be used to significance, significant, significantly reduce the number of shift involved for each RRC and to speed up the examination process। यहाँ पर आप लोगों के लिए स्पष्ट बोला गया है कि RRC वाइज आपका CBT level 1 का एग्जाम लिया जाएगा, लेकिन यहाँ पर कोशिश ये भी किया जाएगा कि कोई भी शिफ्ट नहीं हो ताकि नॉर्मलाइजेशन का कोई भी प्रॉब्लम स्टूडेंट के लिए फेस नहीं करना पड़े। यहाँ पर कोशिश किया जाएगा कि उस तरह से मैनेजमेंट किया जाए ताकि हम लोग जो है उनको ज़्यादा शिफ्ट में नहीं लेना पड़े, कम से कम शिफ्ट में उसको निपटा लिया जाएगा। और यहाँ पर कोशिश रहेगा कि शिफ्ट नहीं हो तो अच्छा है, लेकिन यदि स्टूडेंट बहुत ज़्यादा हैं तो यहाँ पर आपका शिफ्ट कम से कम करने की कोशिश किया जाएगा ताकि ज़्यादा स्टूडेंट का जो नॉर्मलाइजेशन में वेरिएशन नहीं होगा। यहाँ पर आपका नेक्स्ट बोला गया है कि ये percentile based normalization which is simple and easy to understand. यहाँ पर स्पष्ट बोला गया है कि नॉर्मलाइजेशन को पर्स जो है परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा ताकि वो सिंपल और ईजी अंडरस्टैंडिंग है। तो ये आगे देखना होगा कि किस तरह से किया जाता है। तो परसेंटाइल बेस्ड हम लोग के लिए यूजफुल होता है या नहीं होता है स्टूडेंट के लिए। यहाँ पर आगे बोला गया है कि will be used wherever number of shift involve are more than one. ये बोला गया है कि यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा जब अगर एक शिफ्ट से ज़्यादा में अगर एग्जाम दिया जाता है ज़्यादा स्टूडेंट होने की वजह से तब किया जाएगा, तो वो अगर नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा तो वो आपका परसेंटाइल बेस्ड किया जाएगा जो कि ईजी एंड अंडरस्टैंडिंग होगा स्टूडेंट के लिए। यहाँ पर नेक्स्ट बोला गया है कि मेडिकल से रिलेटेड है कि medical standard as prescribe in Indian medical manual, Indian railway medical manual यानी कि I R M M will be used for different post of level one. यहाँ पर आपका बोला गया जो मेडिकल स्टैंडर्ड रहेगा, जो इंडियन रेलवे का जो मैनुअल है मेडिकल का, उसके अकॉर्डिंग लेवल वन के लिए या फिर आपका लेवल वन का जो पोस्ट है उसके अकॉर्डिंग आपको उसमें देखना होगा कि क्या क्या उसमें आपका मैनुअल में बोला गया है, मेडिकल स्टैंडर्ड क्या है, तो उसके अनुसार फॉलो होगा। यहाँ पर नेक्स्ट आपका बोला गया है कि एनी अवेलेबल इनकम और asset certificate for candidate who have applied under Economically weaker section E W S candidate के लिए ये रहने वाला है, will be considered as valid. यहाँ पर आपको स्पष्ट बोल दिया गया है कि कोई भी आपका जो इनकम सर्टिफिकेट है जो पहले का बना हुआ है वो सर्टिफिकेट वो यहाँ पर आपका मान्य रहेगा। ऐसा नहीं कि बोल दिया बोल दिया गया था कि छः महीना पहले का है तभी वो मान्य होगा, तो ऐसा नहीं है। आप अगर पहले से बना हुआ है तो वो भी यहाँ पर कंसीडर कर लिया जाएगा। तो स्टूडेंट के लिए ये भी बहुत बड़ी खुशखबरी है कि उनको बहुत सारे प्रॉब्लम को फेस करना पड़ा था। ये स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी जीत है। ये स्टूडेंट का जो मेहनत था वो यहाँ पर रंग लाया है। यहाँ पर हम आगे देख लेते हैं कि क्या बोला गया है। यहाँ पर आपका शेड्यूल टेंटेटिव ऑफ सीबीटी के लिए बोला गया है सी एन जीरो वन दो हज़ार उन्नीस एन टी पी सी और R R C zero one दो हज़ार उन्नीस लेवल वन, यानी कि ये ग्रुप डी के लिए बोला गया है कि इसका जो टेंटेटिव एग्जाम होगा अब नेक्स्ट वो कब होगा, तो इसके बारे में है। फर्स्ट पॉइंट आपको बोला गया है कि revised result of all pay level to be declared by the first week of April दो हज़ार बाईस, यानी कि यहाँ पर स्पष्ट आपको बोला गया है कि जो भी रिवाइज रिजल्ट आने वाला है सी बी टी टू के लिए एन टी पी सी वालों के लिए, एनटीपीसी वालों के लिए जो भी रिवाइज रिजल्ट आने वाला है वो आपको अप्रैल के फर्स्ट वीक 2022 में आपको जारी कर दिया जाएगा, जो कि आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि ये जल्द जितने जल्दी आ जाएगा रिजल्ट स्टूडेंट उतने निश्चिंत हो जाएंगे, अपने तैयारी में जुट जाएंगे। तो ये सभी आपके हित में सारे पॉइंट यहाँ पर दिया गया है, जो कि स्टूडेंट की बहुत बड़ी जीत है। दोस्तों ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसे ही लेटेस्ट वैकेंसी अपडेट या फिर एग्जामिनेशन से जो भी मुद्दा रिलेटेड होता है वो आपको देखने के लिए यहाँ पर मिलता रहता है। इसमें आपको कोई भी पैसा नहीं लगता है सब्सक्राइब करने में, इसलिए आप लोग इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं, यहाँ पर बोला गया है कि second stage CBT for pay level six to be held in May 2022, यानी कि आपको बोल दिया गया है कि सेकंड स्टेज का जो सीबीटी टू का एग्जाम लिया जाएगा लेवल सिक्स के लिए, पे लेवल सिक्स के लिए to be held in May 2022, वो 2022 में आप लोगों का कंडक्ट किया जाएगा मई माह में। यहाँ पर नेक्स्ट आपको बोला गया है कि second stage CBT four other level to be conducted after giving a reasonable gap. यहाँ पर आपको बोला गया है कि और जो लेवल है यानी कि सिक्स लेवल को छोड़कर यहाँ पर बोला गया जो अदर लेवल का जो एग्जाम होगा सी बी टी टू का वो आपको रीजनेबल गैप के बाद दिया जाएगा, यानी कि जो भी लेवल का होगा टू उस टू और थ्री होगा उसके बाद इसमें आपको वेरिएशन दिया जाएगा, दिन का आपका गैप दिया जाएगा। ऐसा नहीं कि आज टू का हो रहा है लेवल टू का फिर लेवल थ्री का होगा, ऐसा नहीं है। एक दिन बाद उसमें आपको रीजनेबल गैप दिया जाएगा ताकि स्टूडेंट को रिफ्रेश होने का और अपने अंडरस्टैंडिंग का समय मिल जाएगा अच्छा से, ताकि वो अच्छे से एग्जाम में प्रिपेयर होकर जा सके और उनको किसी तरह का फेस नहीं करना पड़े, क्योंकि उसमें दो से ज़्यादा जगह जो लेवल में कैंडिडेट क्वालिफाई हो चुके हैं उनको परेशानी नहीं होगा। कोई कोई चार लेवल में भी क्वालिफाइड हैं तो उन लोगों को ज़्यादा परेशानी फेस नहीं करना पड़े, इस कारण से यहाँ पर आपको रीजनेबल गैप दिया जाएगा, ऐसा आपको बोला गया है। तो ये भी आप लोगों के लिए बहुत बड़ी अच्छी बात है और यहाँ पर आप लोगों के लिए हित में ही सोचा गया है, हर पॉइंट आप लोगों के लिए हित में यहाँ पर सोचा गया है। आगे हम देखते हैं क्या बोला गया है कि It has been decided to follow revised methodology with a special condition for conduct of CBT for level 1 due to elimination, uh, of second stage CBT etc. यहाँ पर आपको दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट में बोला गया है कि this will be involve mobilising of additional infrastructure and logistic to conduct CBT of level 1 with significant increase in per, per shift requirement. Effort will be made to have the exam conducting agency on board conduct the CBT for level 1 as early as possible. यहाँ पर आप लोगों के लिए बोला गया है कि जो भी ऑथराइज्ड जो कंपनी होती है एग्ज़ाम लेने वाले, अगर उनको जो एजेंसी है उनको भी यहाँ पर प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, ज़्यादा स्टूडेंट होते हैं तो उस तरह से यहाँ पर उतने आपको मोबिलाइजिंग एडिशनल इंफ्रास्ट्रक्चर और लॉजिस्टिक की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए बोला गया है कि कम से कम शिफ्ट में यहाँ पर करने का कोशिश किया जाएगा लेवल 1 ग्रुप डी वालों के लिए, सभी के लिए यहाँ पर बोला गया है और उनको भी ख्याल में रखते हुए यहाँ पर ये काम किया जाएगा। और यहाँ पर आपको जल्दी से जल्दी लेवल 1 का एग्जाम करा लिया जाएगा सभी लॉजिस्टिक और इंफ्रास्ट्रक्चर को देखते हुए। यहाँ पर यहाँ पर आपका लास्ट पॉइंट है कि hence CBT for level 1 is planned to be held tentatively from July 2022 onward. यहाँ पर आपको स्पष्ट बोला गया है कि सीबीटी 1 जो लेवल 1 के लिए एग्जाम दे रहे हैं, जो ग्रुप डी वालों का है, उनका जो टेंटेटिव एग्जाम है वो आपका जुलाई 2022 से हो सकता है। ये आपका टेंटेटिव है और या आपको आगे इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, जो भी आपका शेड्यूल होगा आपको वेबसाइट पर अपडेट रहना है, आपको इस चैनल के माध्यम से भी सारा अपडेट दिया जाएगा। तो दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। इसमें आपको कोई भी पैसा नहीं देना है, कोई भी फीस नहीं लगेगा, इसलिए इस पर आपको latest vacancy, government vacancy, private vacancy, result जितने भी चीज़ होते हैं एग्जामिनेशन से रिलेटेड वो सारा आपको देखने के लिए मिलता है यहाँ पर, तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं आगे, जो भी इन्फॉर्मेशन आता है वो आपके साथ शेयर कर दिया जाएगा। तो।